नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से Study with Neel में। दोस्तों आज के वीडियो में जो बात करने वाले हैं वो मध्य प्रदेश की ऋतुओं के बारे में खासकर बात करेंगे। साथ ही दोस्तों पहले आपसे ये निवेदन है कि अगर आपने जो jalvayu वाला वीडियो है, इसके पहले वाला वीडियो अगर आपने उसको नहीं देखा है तो पहले उसे देखना है, तभी आपको ये वीडियो समझ में आएगा, क्योंकि इसमें हम ऋतुओं की बात करेंगे और इसके बारे में कुछ जो बेसिक चर्चा थी वो हम jalvayu के साथ में कर चुके थे। इस वीडियो में ऋतुओं के साथ साथ वर्षा का वितरण किस प्रकार है और साथ ही जो परीक्षा में आने लायक जो महत्वपूर्ण बिंदु हैं, एग्जाम ओरिएंटेड जो फैक्ट्स हैं, उनके बारे में चर्चा करेंगे। तो अगर वो वीडियो नहीं देखा है तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक से भी सीधे वहां पर जा सकते हैं। अब शुरू करते हैं मध्य प्रदेश की ऋतुओं वाला वीडियो। तो दोस्तों बिना किसी देरी से चलते हैं। सबसे पहले मध्य प्रदेश में तीन प्रकार की ऋतुएं हैं दोस्तों। कौन कौन सी? ग्रीष्म ऋतु, वर्षा ऋतु और शीत ऋतु। आपको ये मैंने समझा दिया था कि ग्रीष्म ऋतु और शीत ऋतु किस प्रकार होती है। तो इस वीडियो में मुख्यतः चर्चा तो अपन करेंगे कि वर्षा ऋतु किस प्रकार होगी और वर्षा का वितरण इसमें किस प्रकार रहेगा मध्य प्रदेश में। ग्रीष्म ऋतु की बात करें तो ग्रीष्म ऋतु का जो समय रहेगा दोस्तों वो हो जाएगा आपका मार्च से, मार्च महीने से मध्य जून तक। कहां हो जाएगा? मार्च महीने से मध्य जून तक। अगर वर्षा ऋतु का समय बताऊं तो मध्य जून से मध्य अक्टूबर तक, मतलब इस महीने तक क्या होती है, वर्षा पड़ती है। और उसके बाद शीत ऋतु की बात करें तो मध्य अक्टूबर से फरवरी तक, फिर मार्च से वापस ये साइकिल शुरू हो जाएगी इस प्रकार। तो आपको ये समझ में आ गया कि ग्रीष्म ऋतु कब पड़ती है, मार्च महीने से लेकर मध्य जून तक। फिर अगर बात करें वर्षा ऋतु की तो मध्य जून से लेकर मध्य अक्टूबर तक, और फिर मध्य अक्टूबर से लेकर फरवरी तक क्या हो जाएगी, शीत ऋतु हो जाएगी। अब दोस्तों ग्रीष्म ऋतु की बात करते हैं। जून माह से राज्य के उत्तर एवं उत्तर पश्चिमी भागों में दिन का उच्चतम तापमान 42 डिग्री सेंटीग्रेड होने से से अधिक होने लगता है। मतलब यहां पर क्या होता है, ग्रीष्म ऋतु में टेम्परेचर अधिक होने लगता है। और ये मैंने आपको पिछले वीडियो में समझा दिया था कि टेम्परेचर अधिक क्यों होता है। दूसरी बात, 21 जून को सूर्य कर्क रेखा पर लंबवत होता है। मैंने आपको यह भी समझाया था कल कि 21 जून को सूर्य क्या होता है, कर्क रेखा पर लंबवत होता है। इस कारण इस इसे क्या कहा जाता है, सूर्य का उत्तरायण कहा जाता है, जो मध्य प्रदेश के बीचों बीच से गुजरती है। मतलब जो कर्क रेखा है वो मध्य प्रदेश के बीचों बीच से गुजरती है, जिससे गर्मी बढ़ जाती है। और इस ऋतु को क्या कहा जाता है दोस्तों, उनाला भी कहा जाता है। दोस्तों सबसे पहले बेसिक सी बातें समझेंगे, लेकिन जब इसके इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जो एग्जाम ओरिएंटेड रहेंगे उसमें एक एक बिंदु के बारे में यहां पर हम बात करने वाले हैं। दोस्तों यहां पर उनाला भी कहा जाता है। साथ ही सबसे जो गर्म महीना होता है मध्य प्रदेश में, सबसे गर्म महीना कौन सा हो जाएगा अगर आपसे पूछ लिया जाए तो मई जो हो जाएगा दोस्तों आपका सबसे गर्म महीना हो जाएगा। आगे बात करें अगर वर्षा ऋतु की, तो दोस्तों वर्षा ऋतु किस प्रकार होगी।
प्रदेश में दक्षिण पश्चिम मानसून का आगमन मध्य जून तक होता है, ये मैंने आपको बता दिया था, जिससे दक्षिण पूर्वी भागों में 12 जून तक वर्षा प्रारंभ हो जाती है। इस ऋतु को चौमासा भी कहा जाता है। क्लियर है, इस ऋतु को क्या कहा जाता है? चौमासा भी कहा जाता है। अब दोस्तों मेनली जिस टॉपिक के बारे में आज बात करनी है वर्षा ऋतु की, उसके बारे में बात करते हैं। वर्षा ऋतु के बारे में कम वर्षा वाला क्षेत्र कौन सा हो जाएगा दोस्तों? ये वाला जो क्षेत्र है ये कम वर्षा वाला क्षेत्र। एक एक को डिफाइन करेंगे कि यहाँ कम वर्षा क्यों होती है, यहाँ अधिक वर्षा क्यों होती है, या औसत वर्षा क्यों होती है, इसके बारे में बात करेंगे। दोस्तों कम वर्षा वाला क्षेत्र जो हो जाएगा वो मैं आपको बता देता हूँ, आधा मालवा का पठार यहाँ पर क्या हो जाएगा, कम वर्षा वाला क्षेत्र हो जाएगा। ये दक्षिण जो एक तरह से देखा जाए तो मध्य प्रदेश का जो पश्चिमी हिस्सा है ये क्या हो जाएगा, पूरा कम वर्षा वाला क्षेत्र हो जाएगा। यहाँ पर जिले आपको पता है खंडवा, खरगोन, इंदौर, देवास, उज्जैन, रतलाम, आगरमालवा, यहाँ पर आगरमालवा को छोड़ दें तो यहाँ पर जो मेन जिलों की बात करें तो अलीराजपुर, झाबुआ, नीमच, मंदसौर और ये सारे जो जिले हैं यहाँ पर क्या हो जाएगा, इंदौर, देवास में यहाँ पर कम वर्षा होती है। औसत वर्षा की बात करें, यहाँ की औसतन वर्षा 50 से 75 सेंटीमीटर तक यहाँ पर होती है। क्लियर है, तो यहाँ पर हो गई वर्षा की बात। अब दोस्तों यहाँ पर औसत वर्षा होती है 75 से 100 सेंटीमीटर, ये एरिया आपको पता है यहाँ से लग जाएगा। ये भिंड, मुरैना, श्योपुर, शिवपुरी इधर वाला जो हिस्सा है, रीवा, सतना, सीधी, सिंगरौली वाला, ये सारे एरिया में क्या हो जाएगी, औसत वर्षा हो जाएगी। साथ ही औसत से अधिक वर्षा 100 से 125 सेंटीमीटर हो जाएगी। मध्य प्रदेश के दक्षिणतम हिस्से में या फिर दक्षिण पूर्वी हिस्से में सबसे अधिक वर्षा हो जाएगी। और यहाँ पर दोस्तों ये जो है सबसे अधिक वर्षा वाला स्थान हो जाएगा 125 से 150 सेंटीमीटर। ये हो जाएगा दोस्तों होशंगाबाद जिले का जो पचमढ़ी वाला एरिया है उस एरिया में। चलिए अब एक एक करके समझते हैं कि किस क्षेत्र में इतनी अधिक वर्षा क्यों होती है और किसी क्षेत्र में इतनी कम वर्षा क्यों होती है, तो उसी के बारे में बात करते हैं। दोस्तों मध्य प्रदेश में वर्षा क्यों होती है उसके बारे में बात कर लेते हैं। जो मध्य प्रदेश की वर्षा होती है वो दक्षिण पश्चिम मानसून के कारण वर्षा होती है। अब दक्षिण पश्चिम मानसून के कारण जो सर्वाधिक वर्षा होती है इसमें दो शाखाएं होती हैं। सबसे पहली अगर बात करें तो ये होती है दोस्तों अरब सागर की शाखा और दूसरी होती है बंगाल की खाड़ी, बंगाल की खाड़ी की शाखा की बात करते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं कि ये कम वर्षा वाले क्षेत्र में वर्षा कम क्यों होती है। तो दोस्तों मैं आपको मोटा मोटा आइडिया ये बताता हूं कि ये मध्य प्रदेश है तो इधर ये क्या होगा, इस टाइप से यहां पर भारत होगा, ठीक है। ये थोड़ा सा आइडिया आपको रखना पड़ेगा, मैंने जो लाइन खींची है। तो मध्य प्रदेश के इधर दोस्तों राजस्थान भी हो जाएगा, यहां पर क्या हो जाएगा, फिर से यहां पर महाराष्ट्र हो जाएगा और यहां पर क्या हो जाएगा दोस्तों, अरब सागर हो जाएगा। जब अरब सागर से जो ठंडी हवाएं हैं, जो वर्षा भरी हवाएं हैं, वर्षा की ओस भरी बूंदों भरी हवाएं हैं, ये हवाएं जब चलती हैं तो ये महाराष्ट्र के मुंबई के जो पर्वतीय क्षेत्र होता है वहां से टकराती हैं। समझना, मैं आपको एक बार क्लियर करके बता देता हूं, एक सेकेंड।
तो अब समझते हैं इसको कि अगर बात करें तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक बार पेन चूज कर लेते हैं अपन, कलर ले लेते हैं। दोस्तों यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर मान लो ये अरब सागर वाला एरिया है, थोड़ा सा मैंने पास में कर लिया है, ये अरब सागर हो जाएगा। यहाँ से दोस्तों जो हवाएं चलेगी, ठंडी जो बारिश भरी जो हवाएं चलेगी, वो हवाएं मुंबई से टकराकर, मुंबई का जो पहाड़ी वाला हिस्सा है, मुंबई की जो पहाड़ियां हैं, उन पहाड़ियों से टकराकर उसमें क्या हो जाएगा, इन हवाओं में घर्षण पैदा हो जाएगा। घर्षण के कारण क्या हो जाएगी, इन हवाओं की आर्द्रता में कमी आ जाएगी, मतलब इसकी हवाएं की जो नमी है वो नमी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। नमी कम होने से क्या होगा दोस्तों, उसमें पानी और बूंदों की मात्रा क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, इस कारण। और दूसरी बात, यहां से जो दूरी है, ये दूरी भी क्या है दोस्तों, थोड़ी सी अधिक होने के कारण, दूरी अधिक होने के कारण जब तक यहां से घर्षण के बाद हवाएं यहां पहुंचेगी इस क्षेत्र में, तो यहां पर क्या हो जाएगी, जो वर्षा होगी वो क्या हो जाएगी, थोड़ी सी कम पड़ेगी। और ये एवरेज सामान्य से कम वर्षा होती है, इसका कारण यही है कि एक तो अरब सागर से इसकी दूरी क्या हो जाएगी, थोड़ी सी बढ़ जाएगी, साथ ही जो मुंबई की जो पहाड़ी वाला इलाका है वहां से वहां से ये नम हवाएं टकरा कर क्या होती हैं, आर्द्रता में कमी आ जाती है घर्षण के कारण। तो इस कारण पानी की जो मात्रा है वो क्या हो जाती है, सामान्य से कम हो जाती है। अगर दोस्तों बात करें अब अरब अरब सागर वाली शाखा की, तो यहाँ पर अरब सॉरी बंगाल की खाड़ी की शाखा की बात करें तो यहाँ हो जाएगी बंगाल की खाड़ी। क्लियर है? तो ये जो बंगाल की खाड़ी की शाखा होती है ये यहाँ पर पहुंचती है इस वाले हिस्से में। तो यहाँ पर क्या होता है दोस्तों कि एक तो जो मध्य प्रदेश है इसमें सर्वाधिक वर्षा कहाँ पर होती है, सर्वाधिक वर्षा किस शाखा से होती है, बंगाल की खाड़ी की शाखा से होती है, बंगाल की खाड़ी की शाखा से होती है। इस क्षेत्र की बात छोड़ो दोस्तों, तो मध्य प्रदेश के जो राज्य के जो अन्य हिस्से हैं उसमें भी सर्वाधिक वर्षा बंगाल की खाड़ी की शाखा से होती है। तो ये शाखा कहाँ पहुंचती है, इस वाले क्षेत्र में पहुंचती है। अगर पहले इस क्षेत्र की बात करते हैं औसत वाले की, तो यहां पहुंचती है। इस कारण दोस्तों यहां पर क्या हो जाएगा, यहां पर वर्षा थोड़ी है अधिक पड़ती है, इस वाले क्षेत्र से तो कहीं ज्यादा पड़ती है। तो इस क्षेत्र में क्या होती है, वर्षा थोड़ी अधिक पड़ती है। दूसरा, ये जो केरल की शाखा होती है, नीचे से दक्षिण भारत से जो केरल की शाखा आती है, ये केरल की शाखा और साथ ही ये बंगाल की खाड़ी की शाखा जब मध्य प्रदेश के जो दक्षिणतम हिस्से हैं या फिर दक्षिण पूर्वी हिस्सों में पहुंचती है, तो यहां पर क्या है दोस्तों, यहां पर पहाड़ियां हैं, यहां पर पहाड़ियों से टकराने के कारण पहाड़ियों से टकराने के कारण ये वहीं पर वर्षा कर देती है। इस कारण यहां पर क्या होती है, औसत से अधिक वर्षा होती है। क्लियर है? इस क्षेत्र में क्या होती है, औसत से अधिक वर्षा होती है। अगर दोस्तों ये वाला जो क्षेत्र है सबसे अधिक वर्षा वाला क्षेत्र जो मैंने आपको बचा बताया था, आपने इसको नोट भी करना पड़ेगा कि किस क्षेत्र में सर्वाधिक वर्षा होती है, वैसे हम इसको और देखने वाले हैं। यहाँ पर पचमढ़ी वाला जो क्षेत्र है, होशंगाबाद पचमढ़ी वाला क्षेत्र, यहाँ पर सर्वाधिक वर्षा होती है। सर्वाधिक वर्षा का कारण क्या है, यहाँ पर 200 सौ एम एम वन वर्षा होती है, सेंटीमीटर वर्षा होती है। इसका कारण यह है दोस्तों कि यहाँ पर राज्य की सबसे ऊंची चोटी को किसे कहा जाता है, मध्य प्रदेश की सबसे ऊंची चोटी धूपगढ़।
तो यहाँ पर राज्य की सबसे ऊंची चोटी क्या है? धूपगढ़ है। आप ये समझिए कि यहाँ पर सबसे ऊंची चोटी बनी हुई है, धूपगढ़ बनी हुई है। तो यहाँ बंगाल की खाड़ी से जो हवाएं आएगी वो यहाँ से टकराएगी, जो यहाँ शाखा आएगी बंगाल की खाड़ी की जो शाखा आएगी मानसून की, वो यहाँ से टकराएगी और यहीं पर वर्षा कर देगी। केरल की शाखा भी आएगी, यहीं से टकराएगी और यहीं वर्षा कर देगी। इस कारण जो धूपगढ़ वाला जो पचमढ़ी का क्षेत्र है, पचमढ़ी वाला एरिया, वहां पर सर्वाधिक वर्षा होती है। मध्य प्रदेश में वहां पर क्या होती है? सर्वाधिक वर्षा होती है। ठीक है, तो दोस्तों ये आपको वर्षा का वितरण समझ में आया होगा कि किस क्षेत्र में सर्वाधिक वर्षा होती है, किस क्षेत्र में कम वर्षा होती है। अब देख लेते हैं दोस्तों शीत ऋतु की बात करते हैं। तो शीत ऋतु आपको ज्यादा समझने की जरूरत नहीं है क्योंकि आपको पिछले वीडियो में मैंने समझा दिया था तो आपको समझ में आ भी गया होगा। फिर भी एक बार देखते हैं, मानसूनी हवाएं उत्तर पूर्व से लौटने लगती हैं, जिससे मध्य प्रदेश का तापमान क्या होने लगता है? कम होने लगता है। इस ऋतु को सियाला भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? इस ऋतु को सियाला भी कहा जाता है। इसका मतलब ये जो 22 दिसंबर वाला समय होता है, यहां पर 22 दिसंबर के दिन क्या होता है? सूर्य मकर रेखा पर चमकता है। मकर रेखा कहाँ आ जाती है दोस्तों? मकर रेखा अगर भारत हमारा यहाँ है, मध्य प्रदेश यहाँ है, तो मकर रेखा यहाँ पर आती है। ठीक है, ये भूमध्य रेखा बीच वाली, ये कर्क, ये मकर, तो मकर रेखा यहाँ है। यहाँ अगर सूर्य चमकेगा तो यहाँ ताप बढ़ेगा और यहाँ सूर्य का प्रकाश नहीं आएगा तो यहाँ पर क्या हो जाएगी? शीत ऋतु स्टार्ट हो जाएगी, यहाँ ठंड पड़ना अधिक पुरजोर ठंड पड़ने लगेगी। क्लियर है? तो यहां पर शीत ऋतु का कारण यही है। इस ऋतु को क्या कहा जाता है? सियाला भी कहा जाता है। चलिए अब देखते हैं दोस्तों जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं एग्जाम ओरिएंटेड, उनके बारे में चर्चा कर लेते हैं और एक एक को समझते भी हैं। सर्वाधिक तापमान कहां पर होता है? गंज बासोदा में पाया गया। 1995 की बात है दोस्तों ये। मध्य प्रदेश का सर्वाधिक तापमान जो अंकित किया गया है वो 48.9 डिग्री सेल्सियस, कहीं कहीं पर आपको ये 48.7 डिग्री सेल्सियस भी पूछा आ, देखने को मिलेगा। एग्जाम में एग्जैक्ट क्वेश्चन नहीं आएगा, आप लगा सकते हैं। कई बार जो क्वेश्चन पूछा गया है वो ये है कि सर्वाधिक तापमान कहाँ पाया जाता है? गंज बासोदा। अगर गंज बासोदा नहीं मिले तो जो जगह है पर्टिकुलर गंज बासोदा, ये विदिशा जिले में पड़ती है। किस जिले में पड़ेगी? विदिशा जिले में पड़ती है, तो ये आपको ध्यान रखना है। सबसे कम तापमान शिवपुरी में पाया जाता है, मतलब सबसे ठंडा स्थान भी कौन सा हो जाएगा? शिवपुरी। ठंडा स्थान का मतलब वैसे तो पचमढ़ी आएगा, लेकिन सबसे कम तापमान कहां पर नापा गया है, एक बार अंकित किया गया है, तो वो शिवपुरी में मापा गया है। क्लियर है? मध्य प्रदेश का औसतन ताप 21 डिग्री सेल्सियस आंका गया है। आपको औसतन टेम्परेचर पूछ लिया जाए कि मध्य प्रदेश का क्या है तो 21 डिग्री सेल्सियस सेल्सियस, क्योंकि यहां पर क्या है 21 डिग्री सेल्सियस वाली मध्य प्रदेश में समतापीय रेखा पाई जाती है। कौन सी रेखा? समतापीय रेखा। ये रेखा क्या होती है? काल्पनिक होती है। क्लियर है? तो ये रेखा यहां पर मध्य प्रदेश में पाई जाती है। मध्य प्रदेश में ऋतु संबंधित जानकारी एकत्र करने वाली वेधशाला कहां पर है? इंदौर में है, क्योंकि मध्य प्रदेश की ऋतु वेधशाला एकमात्र वेधशाला है मध्य प्रदेश की ऋतु वेधशाला। ये कहां पर है? इंदौर में है। मध्य प्रदेश की जो मिनी मुंबई इंदौर है वहां पर है।
व्यावसायिक राजधानी भी कहा जाता है। 15 अक्टूबर के बाद दक्षिण पश्चिम मानसून लौटने लगता है, ये आपको भी बताया है, जिसे मानसून का निवर्तन कहा जाता है, रिट्रीट ऑफ मानसून, मतलब मानसून जब जाता है तो उसे लौटता मानसून या फिर रिट्रीट ऑफ मानसून भी कहा जाता है। मध्य प्रदेश की जलवायु उष्णकटिबंधीय मानसूनी है, इसके बारे में पिछले वीडियो में अपन चर्चा कर चुके हैं। यहाँ पर आपको ये ध्यान रखना है, ये क्वेश्चन सीधे पूछ लिया जाता है कि मध्य प्रदेश की जलवायु कौन सी है, उष्णकटिबंधीय मानसूनी, और ये जलवायु क्या है, भारत की भी यही जलवायु है। आगे देखते हैं दोस्तों, नेक्स्ट है आपके पास मध्य प्रदेश में सूर्य की स्थिति में बदलाव पड़ने पर दाब में परिवर्तन होने से जलवायु में परिवर्तन आता है। मध्य प्रदेश में सूर्य की स्थिति में बदलाव पड़ने पर दाब में परिवर्तन आता है, उससे क्या होता है, जलवायु में भी परिवर्तन आता है, ये भी अपन पढ़ चुके हैं। ज्यादातर वर्षा मध्य प्रदेश में दक्षिण पश्चिम मानसून से होती है, ये मैंने अभी शीत वर्षा ऋतु में बताया है कि मध्य प्रदेश में जो सर्वाधिक वर्षा होती है वो दक्षिण पश्चिम मानसून से होती है। दक्षिण पश्चिम मानसून की भी कौन सी पर्टिकुलर शाखा पूछ लिया जाए तो वो बंगाल की खाड़ी की शाखा से होती है, बंगाल की खाड़ी की शाखा से होती है। और पिचासी प्रतिशत राज्य में, मध्य प्रदेश में 85% जो वर्षा होती है वो बंगाल की खाड़ी शाखा से ही होती है। मध्य प्रदेश में सर्वाधिक वर्षा कहाँ होती है, पचमढ़ी में होती है। और क्यों होती है इसका रीजन मैंने आपको दे दिया है। वर्षा में 199 सेंटीमीटर यहाँ पर वर्षा होती है, औसत से सर्वाधिक वर्षा या फिर सबसे अधिक वर्षा यहाँ पर होती है। सबसे कम वर्षा वाला स्थान जो है मध्य प्रदेश में गोहद भिंड है। ये जो ऊपर वाला इलाका इलाका है मुरैना, भिंड, श्योपुर, यहाँ पर क्या है आ, कम वर्षा होती है। अगर पर्टिकुलर जगह की बात की जाए तो भिंड जिले की एक जगह है गोहद, वहां पर सबसे कम वर्षा होती है और 55 सेंटीमीटर वर्षा यहाँ पर अंकित की गई है। मध्य प्रदेश में औसतन वर्षा 112 सेंटीमीटर होती है। अगर पूछ लिया जाए कि मध्य प्रदेश की औसतन वर्षा कितनी होती है, 112 सेंटीमीटर। सर्वाधिक वर्षा कहाँ होती है तो जो पचमढ़ी वाला जो क्षेत्र है वहां पर 199 सेंटीमीटर। सबसे कम वर्षा 55 सेंटीमीटर गोहद वाले क्षेत्र में भिंड में होती है। मध्य प्रदेश के विंध्य क्षेत्र में अरब सागर व बंगाल की खाड़ी दोनों मानसूनों से वर्षा होती है। विंध्य वाला जो क्षेत्र था, ऊपर वाला उत्तर पूर्वी वाला जो क्षेत्र था, वहां पर अरब सागर व बंगाल की खाड़ी दोनों मानसूनों से वर्षा होती है। और दोस्तों उसके नीचे वाला जो एरिया है वहां पर भी इन दोनों शाखाओं से वर्षा होती है, लेकिन वहां पर सर्वाधिक जो वर्षा होती है वो बंगाल की खाड़ी शाखा से होती है। और मान लो कि वहां पर 95% शाखा बंगाल की खाड़ी से होती है, लेकिन ये जो विंध्य वाला क्षेत्र है यहाँ क्या हो जाएगा, बंगाल की खाड़ी की हवाएं भी इस प्रकार से चलेगी और जो मध्य जो मुंबई शाखा है उसकी भी शाखा अरब सागर से भी इसी प्रकार चलेगी। तो यहाँ पर क्या होती है, सर्वाधिक वर्षा दोनों शाखाओं से होती है।
क्लियर है? I hope कि आपको ये क्वेश्चन चैप्टर समझ में आया होगा। दोस्तों अगर चैप्टर समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक करके अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब अगर अभी तक आपने नहीं किया है तो एक बार सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है वहां पर ऑल प्रेस करना है ताकि जो नई वीडियोज़ हैं उनकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। इसके बाद हम मध्य प्रदेश के वन पढ़ने वाले हैं, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।